Hello friends, welcome back to my YouTube channel. तो आज की इस वीडियो में आपके साथ शेयर करूंगी 16 दिवसीय महालक्ष्मी व्रत कथा। कहानी कुछ इस प्रकार है। एक समय की बात है जब श्री वेद व्यास जी हस्तिनापुर पधारे थे। उनके आगमन की बात सुनकर महाराज धृतराष्ट्र ने उनका स्वागत किया और राजमहल के भीतर ले गए और खूब मान सम्मान दिया। उन्हें स्वर्ण सिंहासन पर विराजमान करके उनका पूजन किया। श्री वेद व्यास जी से माता कुंती और गांधारी ने हाथ जोड़कर विनती की और कहा कि आप तो त्रिकालदर्शी हो, हमें कुछ ऐसा सरल व्रत बताएं जिसे करके सुख संपत्ति, राज्य लक्ष्मी, पुत्र पौत्र आदि एवं परिवार सुखी और संपन्न रहे। यह सुनकर श्री वेद व्यास जी ने बताया कि महालक्ष्मी व्रत करने से यह सुख समृद्धि की प्राप्ति होती है। इस व्रत को भाद्रपद मास की शुक्ल अष्टमी से आरंभ किया जाता है। वेद व्यास जी ने बताया कि यह व्रत करने के लिए इस दिन स्नान करने के बाद 16 सूत के धागों का डोरा बनाएं और उसमें 16 गांठ लगा के हल्दी से पीला कर लें। अब प्रतिदिन 16 दूब और 16 गेहूं के दाने डोरे को चढ़ाएं। अश्विनी कृष्ण अष्टमी को उपवास करके एक मिट्टी के हाथी पर महालक्ष्मी जी की प्रतिमा स्थापित करें और विधि पूर्वक पूजा करें। यह सभी विधि बताकर श्री व्यास जी अपने आश्रम चले गए। भाद्रपद शुक्ल अष्टमी को माता कुंती और गांधारी ने अपने अपने महलों में नगर की स्त्रियों सहित यह व्रत का प्रारंभ किया और 15 दिन तक व्रत करने के बाद 16वें दिन गांधारी ने अपने महल में नगर की सभी प्रतिष्ठित महिलाओं को पूजन के लिए बुलावा दिया। माता कुंती के यहाँ कोई भी महिला पूजन के लिए नहीं गई और गांधारी ने माता कुंती को भी अपने महल में पूजन करने के लिए नहीं बुलाया। इस बात को माता कुंती ने अपना अपमान समझा और पूजन की तैयारी किए बिना उदास होकर बैठ गई। उनकी उदासीनता देखकर उनके पांच पांडव युधिष्ठिर, अर्जुन, भीम, नकुल और सहदेव ने उदासी का कारण पूछा। तब माता कुंती ने बताया कि गांधारी ने अपने 100 पुत्रों के द्वारा हाथी की बहुत बड़ी प्रतिमा बनाकर नगर की सारी महिलाओं को उसके महल में बुलवा दिया और मेरे यहाँ कोई नहीं आया। यह सुनकर अर्जुन ने माता कुंती से कहा कि माता, आप पूजन की तैयारी करें और नगर में बुलावा लगवा देंगे कि हमारे यहाँ स्वर्ण के ऐरावत हाथी का पूजन किया जाएगा। माता कुंती ने नगर में ढिंडोरा पिटवा दिया। इधर अर्जुन ने बाण के द्वारा ऐरावत हाथी को स्वर्ग से बुलवा लिया। यह सुनकर नगर की सारी महिलाएं गांधारी के महल से पूजा की थाली लेकर माता कुंती के महल में पूजन करने के लिए आ गईं। महल में ऐरावत हाथी को देखने के लिए नगर के सभी लोग शामिल हो गए। माता कुंती का महल नगर जनों से ठसाठस भर गया। माता कुंती और सभी नगर जनों ने इंद्र के द्वारा भेजे गए ऐरावत हाथी के आते ही फूल, गुलाब, अबीर और केसर से स्वागत किया। ऐरावत हाथी पर महालक्ष्मी जी की प्रतिमा स्थापित करके राज्य पुरोहित के द्वारा विधि पूर्वक पूजन किया गया।
नगरजनों ने महालक्ष्मी का पूजन किया। उसके बाद ऐरावत हाथी को अनेक प्रकार के पकवान खिलाए गए और यमुना का जल पिलाया गया। विधि पूर्वक महिलाओं ने पूजन करके सोलह गांठ वाला डोरा अपने हाथों पर बांध दिया। ब्राह्मणों को भोजन करवा के वस्त्र एवं आभूषण को दक्षिणा के रूप में दिया गया। उस, उसके पश्चात महिलाओं ने भजन कीर्तन करके रात्रि महालक्ष्मी व्रत का जागरण किया। दूसरे दिन सुबह महालक्ष्मी की प्रतिमा का मंत्रों के साथ जलाशय में विसर्जन किया गया और ऐरावत हाथी को विदा करके इंद्रलोक में भेजा गया। इस प्रकार जो स्त्रियां श्री महालक्ष्मी जी का विधि पूर्वक व्रत एवं पूजन करती हैं, उनके घर धन धान्य से पूर्ण रहते हैं तथा उनके घर में महालक्ष्मी जी सदा निवास करती हैं। महालक्ष्मी पूजन के बाद यह मंत्र अवश्य बोले, महालक्ष्मी नमस्तुभ्यम नमस्तुभ्यम सुरेश्वरी हरिप्रिय नमस्तुभ्यम नमस्तुभ्यम दयानिधे। तो फ्रेंड्स, ये था हमारा महालक्ष्मी व्रत की कथा का छोटा सा वीडियो। यदि वीडियो आपको पसंद आता है तो वीडियो को भर भर के लाइक कीजिएगा, अपने फैमिली फ्रेंड्स में ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिएगा, जिससे ज़्यादा से ज़्यादा लोग इस वीडियो का लाभ उठा सकें। और यदि आप हमारे चैनल rightchoiceneeraj पर पहली बार आए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, जिससे हमारे आने वाले लेटेस्ट वीडियो की नोटिफिकेशन आपको समय से मिल सके। तो फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय श्री राधे राधे।